हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में गाइस डिस्कस करेंगे बायोमेट्रिक अटेंडेंस पर। बायोमेट्रिक अटेंडेंस को लेकर काफ़ी सारे डाउट्स हैं। अभी इसकी अपडेट जो है हमने Telegram पर डिस्कस कर ली थी। वहां पर देखिए सम कमेंट्स में हमने बात भी कर ली थी कि कोई ज़्यादा खास ये प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो इसी को लेकर गाइस आपके जो सवाल जवाब रहे हैं उन सभी को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और कोशिश करूँगा सभी डाउट्स को इसमें क्लियर करने की। और फिर भी गाइस कोई डाउट छूट जाता है तो आप कमेंट में मुझे बता देंगे, तो वहाँ पर हम डिस्कस कर लेंगे, कोई बात यहाँ पर नहीं रहेगी आपकी। तो देखिए पहले मैं आपको बता दूँ यहाँ पर कि बायोमेट्रिक अटेंडेंस अगर बीएड में अपडेट यहाँ पर हो रही है तो जाहिर सी बात है कि बीएसटीसी में भी ये होने वाली है, डीएलएड में भी होने वाली है। तो आपको इसमें टेंशन वाली कोई बात नहीं है, रोज़ कॉलेज जाना पड़ेगा या नहीं जाना पड़ेगा। तो ये ज़्यादातर स्टूडेंट्स का यही सवाल है कि क्या कॉलेज अब जो रोज़ जाना पड़ेगा या जो डोनेशन अगर हमने दिया है तो डोनेशन का कोई अर्थ यहाँ पर नहीं रहेगा। तो ऐसा बिल्कुल भी गाइस नहीं होने वाला है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि दो चार हज़ार रुपये देंगे तो बायोमेट्रिक अंगूठा जो है, नकली अंगूठे काफ़ी मार्केट में बन जाते हैं, जो कि कॉलेज वाले आराम से अपना दिमाग लगा लेंगे। क्योंकि आप भी जानते हैं यार कि कॉलेज वालों की पहुँच जो है ऊपर तक होती है। जब हमने पिछले वीडियो में डोनेशन का वहाँ पर फंडा देखा था कि डोनेशन कितना, क्या एक करोड़ तक डोनेशन वो है एक साल का चार्ज कर लेते हैं एक साल का, तो वहाँ पर अगर गाइस वो पचास लाख ऊपर वालों को जो गवर्नमेंट अधिकारियों को देने में खर्च कर देते हैं तो कोई भी फ़र्क उनको नहीं पड़ने वाला है। और ज़्यादातर कॉलेजेस देखिए, कुछ कॉलेजेस में तो हॉस्टल की सुविधा होती है, बट ज़्यादातर कॉलेजेस ऐसे हैं जिनमें हॉस्टल की सुविधा नहीं होती है और उनको अगर डेली कॉलेज बुलाएंगे तो उनको बिल्कुल भी फ़ायदा यहाँ पर नहीं होने वाला है। तो कोई भी कॉलेज नहीं चाहिए कि खुद का नुकसान करना। तो ऐसा आप बिल्कुल भी अपने दिमाग में ना रखें कि बायोमेट्रिक अगर होगा तो आपको रोज़ कॉलेज जाना पड़ेगा, क्योंकि डोनेशन सभी में चलता है और चलता ये रहेगा, कोई सिस्टम नहीं है, पूरा सिस्टम ही थोड़ा सा गड़बड़ यहाँ पर हो चुका है। तो अब ये ठीक अगर हम इसे लगकर सभी मिलकर करेंगे तभी गाइस ठीक होगा। क्योंकि देखिए पहली बात तो कॉलेज वाले डोनेशन मांग लेते हैं खुद से ही, और ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो हैं खुद भी यहाँ पर कॉलेज जाना नहीं चाहते हैं। अगर देखिए सौ स्टूडेंट्स का बैच है तो उसमें से लगभग साठ सत्तर स्टूडेंट्स तो ऐसे होते हैं जो घर पर बैठ कर ही अपनी तैयारी करते हैं और कॉलेज नहीं जाना चाहते और बाकी की तैयारियों में लग जाते हैं। कोई कोचिंग करता है, कोई कहाँ कर, कुछ करता है। तो यहाँ पर ज़्यादातर स्टूडेंट जो हैं कॉलेज जाना ही नहीं चाहते, और कुछ जो जाना चाहते हैं वो डोनेशन की वजह से या फिर कॉलेज दूर होने की वजह से, काफ़ी मतलब सस्ता उनको अपना फ़ायदा देखने की वजह से, तो वो भी कॉलेज जाना छोड़ देते हैं। तो इस तरह से लगभग कोई दो चार स्टूडेंट्स ही कॉलेज आते होंगे। जो ज़्यादातर कॉलेजेस जो हैं डोनेशन के आधार पर ही है वहाँ पर चलता है। इससे स्टूडेंट्स को फ़ायदा है, इस कॉलेज वालों को फ़ायदा है और गवर्नमेंट जो ऊपर के अधिकारी हैं उनको भी फ़ायदा है, क्योंकि डोनेशन से उनको भी हिस्सा यहाँ पर दिया जाता है। अब ऐसा नहीं है कि कॉलेज खुद ही डोनेशन पूरा रख लेती हैं, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो फिर ऊपर वाले जो अधिकारी हैं वो तुरंत छापा मार देंगे और फिर कॉलेज की मान्यता रद्द करवा दी जाएगी। अब देखिए काफ़ी सारे कमेंट्स दोस्तों आप जब देखेंगे पुराने वीडियोस पर तो वहाँ पर देखिए डोनेशन जो कॉलेज वाले बीस बीस हज़ार तीस तीस हज़ार मांग रहे थे, तो काफ़ी स्टूडेंट्स आपको ऐसे भी मिल जाएंगे कि बीस हज़ार उनसे मांगा गया और तीन हज़ार में बात ख़त्म करी, चार हज़ार में बात ख़त्म करी, पाँच हज़ार में बात ख़त्म करी। तो आपको वैसे ऐसा ही करना है, कम से कम डोनेशन देने की यहाँ पर सोच आपको रखनी है। क्योंकि देखिए कॉलेज वाले तो ऐसे ही मांगते हैं, अगर आप इस बार आपसे पच्चीस मांग रहे हैं और आपने पच्चीस दे दिए तो अगले जो आपके छोटे भाई बहन जो आएंगे तो वो गाइस क्या करेंगे, उनसे तीस मांगने की यहाँ पर सोच उनकी रहेगी। तो आपको इस तरह से नहीं करना है, कम से कम उनको देने की यहाँ पर सोच आपको रखनी है। और इस पेपर कटिंग में जब आप देखेंगे तो गाइस ऑनलाइन किया जाएगा विद्यार्थियों का रिकॉर्ड जो है। अब आपने जो रीट लेवल वन के जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहे हैं तो उनमें देखा होगा कि काफ़ी सारे फर्जीवाड़े सामने आ रहे हैं। जो मेन ज़्यादातर स्टूडेंट्स आ रहे हैं वो टी एस पी एरिया के आ रहे हैं कि फर्जी डिग्रियाँ बनवा लेते हैं, जो विकलांग कोटे से होते हैं तो उनके लिए भी यहाँ पर फर्जी डिग्रियाँ बनवा लेते हैं, विकलांग होता नहीं है कर लेते हैं। ऐसा कुछ सिस्टम यहाँ पर हो रहा है जो कि अब ऑनलाइन उनका विद्यार्थियों का रिकॉर्ड रखेंगे कि सच में बी एस टी सी की है, सच में बी एड की है या नहीं की है। अब झोल झाल जो है इस तरह का कम होगा। और थोड़ी सी और इसके बारे में थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। मैं थोड़ा सा इसको इसको कर देता हूँ जूम में। तो प्रदेश के बीएड कॉलेजों में अध्ययनरत विद्यार्थियों को अब अटेंडेंस बायोमेट्रिक से होगी। इससे विद्यार्थियों की उपस्थिति को लेकर स्थिति स्पष्ट रहेगी। सरकार ने नए कॉलेज खोले हैं फिर लेकिन फिर से गड़बड़ियों की शिकायत आ रही है। इनको रोकने की कवायद शुरू हो गई है। फिलहाल बीएड कॉलेज में छात्रों को नहीं जाने की शिकायत सरकार ने और उच्च शिक्षा विभाग के पास आ रही है। ऐसे में बीएड कॉलेजों में बायोमेट्रिक अटेंडेंस की व्यवस्था शुरू होगी। और आगे देखिए यहाँ पर अब नहीं होगा झोलझाल। तो आज दिन कुछ निजी विश्वविद्यालयों की गड़बड़ी की शिकायतें मिलती हैं। देखिए गवर्नमेंट में ज़्यादा शिकायतें यहाँ पर नहीं आती है, जो प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं उन्हीं में ज़्यादा यहाँ पर झोलझाल रहता है। इसे रोकने के लिए एक नया सिस्टम डेवलप किया जा रहा है। सरकार के स्तर पर एक सॉफ्टवेयर बनाया जा रहा है। इसमें स्नातक व स्नातकोत्तर के सभी विषयों के छात्रों की डिग्री व मार्कशीट ऑनलाइन रहेगी। साथ ही कॉलेजों में शिक्षा के स्तर को बेहतर बनाने के लिए कई नवाचार भी किए जा रहे हैं। उच्च शिक्षा मंत्री राजेंद्र सिंह यादव ने बताया, कहा कि फर्जीवाड़ा रोकने के लिए विश्वविद्यालय में से पास होने वाले छात्रों का रिकॉर्ड ऑनलाइन किया जाएगा। यानी कि जो जो students B S T C pass out है, बी एड पास आउट है, तो उन सभी का रिकॉर्ड जो है ऑनलाइन कर देंगे। तो झट से चेक कर लेंगे कि विद्यार्थी ने सच में बी एस टी सी की है, सच में बी एड की है या नहीं की है। क्योंकि लेवल वन की जो अभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर हो रहा है तो उसमें काफ़ी सारे मामले यहाँ पर फर्जीवाड़े के सामने आए हैं। ये तो गाइस सिर्फ बी एस टी सी वालों की यहाँ पर बात हो रही है जो कि लेवल वन के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर हो रहे हैं। अगर यहाँ पर लेवल टू की वेरिफिकेशन भी होते, लेवल टू के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होते, तो वहाँ पर गाइस काफ़ी सारा फर्जीवाड़ा देखने को मिल सकता था, क्योंकि बीएड की संख्या यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है। ये बात आप भी यहाँ पर जानते हैं। इस बारे में आपके क्या विचार है कमेंट में गाइस ज़रूर बताना है। आशा करता हूँ सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए हैं। फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट में ज़रूर बताएंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन आपको जरूर प्रेस कर देना है और डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लेना है। इस तरह की अपडेट्स जो है आपको Telegram पर भी पोस्ट कर दी जाती है, तो Telegram जरूर से ज्वाइन कर लेना है। चलिए जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में नई अपडेट के साथ।